Karnataka इस समय हिजाब विवाद का केंद्र बना हुआ है। हिजाब को लेकर यहाँ के शिवमोगा जिले में काफ़ी समय से लगातार विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहे हैं। प्रदर्शनों को रोकने के मकसद से यहाँ कुछ समय के लिए धारा 144 भी लगाई गई थी। मामला कुछ दिनों से शांत था, लेकिन अब शिवमोगा में 23 साल के एक Bajrang Dal कार्यकर्ता की हत्या के बाद तनाव फिर बढ़ गया है। आज तक से जुड़े नोलान पिंटो से मिली जानकारी के मुताबिक मामला रविवार 20 फरवरी की रात का है। शहर की भारती कॉलोनी में कुछ अज्ञात लोगों ने Bajrang Dal के कार्यकर्ता हर्षा पर अचानक चाकुओं से हमला कर दिया। हमले के तुरंत बाद हर्षा को अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने उसे मृत घोषित कर दिया। इस हत्या के बाद से पूरे इलाके में तनाव का माहौल देखने को मिल रहा है। घटना के कुछ घंटे बाद शिवमोगा के सीगेहट्टी इलाके में कुछ लोगों ने पथराव किया और कुछ वाहनों को आग के हवाले कर दिया। दमकल की टीम ने मौके पर पहुंचकर आग बुझाई। इस घटना के बाद से पूरे शहर में धारा 144 लगा दी गई है और भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। आज तक के नोलान पिंटो के मुताबिक Bajrang Dal के कार्यकर्ता की हत्या को लेकर ये खबर लिखे जाने तक ज़्यादा जानकारी सामने नहीं आई है। शिवमोगा पुलिस ने भी इस मामले में अभी तक कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया है। ऐसे में किस वजह से इस हत्या को अंजाम दिया गया, किसने ये हमला करवाया, अभी कई सवालों के जवाब मिलना बाकी है। जब से कर्नाटक में हिजाब विवाद शुरू हुआ है, शिवमोगा इसे लेकर सुर्खियों में है। Bajrang Dal ने इस मामले में एक सक्रिय भूमिका निभाई है। ऐसे में इस हत्या के बाद से अटकलों का दौर शुरू हो गया है। कुछ लोग इसे हिजाब विवाद से जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। हाल ही में हर्षा ने अपने फेसबुक प्रोफाइल पर हिजाब के खिलाफ और भगवा शॉल के समर्थन में एक पोस्ट लिखी थी। कुछ लोग इस पोस्ट के चलते भी इस हत्या को हिजाब विवाद से जोड़ रहे हैं। हालांकि कर्नाटक के गृहमंत्री अरगा ज्ञानेंद्र ने ऐसी अटकलों का खंडन किया है। उनके मुताबिक इस मामले के हिजाब विवाद से जुड़े होने के अब तक कोई सबूत नहीं मिले हैं। अरगा ज्ञानेंद्र ने सोमवार 21 फरवरी को मृतक हर्षा के परिजनों से मुलाकात की। इसके बाद उन्होंने कहा, हत्या रविवार रात साढ़े नौ बजे मेन रोड पर हुई। कुछ सुराग हमारे पास हैं। इस घटना में 4-5 युवक शामिल हो सकते हैं। जल्द ही हम उन्हें गिरफ्तार करेंगे। शिवमोगा के लोगों को शांत रहने की ज़रूरत है। आज नहीं तो कल गिरफ्तारी होगी। मुझे अभी तक हत्या के पीछे का कोई खास कारण पता नहीं चल पाया है। शुरुआती जानकारी से पता चला है कि यह हिजाब का मुद्दा नहीं है, लेकिन हमें इंतज़ार करने की ज़रूरत है। शिवमोगा में पुलिस के साथ-साथ आरएएफ की भी तैनाती कर दी गई है। 23 फरवरी तक धारा 144 लगी रहेगी। जहां कर्नाटक के गृहमंत्री हत्या को हिजाब विवाद से नहीं जोड़ रहे हैं, वहीं कर्नाटक की बीजेपी सरकार में मंत्री ईश्वरप्पा ने कहा है कि Bajrang Dal कार्यकर्ता की हत्या गुंडों ने की है और ये सब कांग्रेस नेता डी के शिवकुमार के बयानों की वजह से हुआ है। हिजाब विवाद और भगवा ध्वज पर दिए उनके बयानों ने लोगों को उकसाया। वहीं डी के शिवकुमार ने ईश्वरप्पा का इस्तीफा मांगा है। इस हत्या की वजह से शिवमोगा में तनाव है, स्कूल कॉलेज बंद हैं।
बता दें कि कर्नाटक में चल रहे हिजाब विवाद पर अब हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही है। सोमवार 21 फरवरी को कोर्ट में इसी मुद्दे पर फिर बहस होनी है। ये विवाद जनवरी 2022 में तब तेज हो गया था जब एक कॉलेज में छह छात्राओं को हिजाब की वजह से एंट्री नहीं दी गई थी। उस एक घटना के बाद से ही दूसरे कॉलेज और स्कूलों में भी प्रदर्शन शुरू हो गए और देखते ही देखते कर्नाटक हिजाब विवाद का एपिसेंटर बन गया। आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथी अभय ने। मैं हूं सुरभि, कैमरे के पीछे है मन। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।